हे गाइस, कैसे हो? होप गाइस बहुत अच्छे होंगे और आप है ना जरूर BGMI खेलते हैं। अगर आप BGMI खेलते हो तो इस वीडियो को पूरा देखो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से बिल्कुल फ्री में ही आप अपना BGMI में बहुत ही स्टाइलिश नाम लिख सकते हैं। वैसे चलो मैं आपको बताता हूं। यहां पर आप देख सकते हो मेरे पास मेरा फोन है और इस फोन में मैं आपको BGMI खोल के दिखाता हूं। ठीक है, यहां पर हमारा जो BGMI गेम है ये चालू हो रहा है। ओके, ये गेम हमारा स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। अब ये जैसे लोडिंग कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में हमारा ये गेम चालू हो गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे को यहाँ पर होम पेज मिला है। सबसे पहले मैं इसकी आवाज़ कम कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देखोगे कि गाइस यहाँ पर अगर आप ध्यान से देख रहे होगे, ये जो हमारा नाम है प्रो आर ओ एक्स, ये काफ़ी स्टाइलिश नाम दिख रहा है। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, इसके बाद में आप देखोगे यहाँ पर हमारा जो नाम है वो काफ़ी स्टाइलिश नाम दिख रहा है, प्रो। और फिर ये देखो सिंबल देखो, ये जो क्रॉस वाला सिंबल है, ये वाला सिंबल है, ये काफ़ी अलग और यूनिक प्रोफेशनल आईडी दिखाते हैं। लेकिन मैं आपको इतना ही नहीं, यहाँ पर वर्ल्ड वार वर्ल्ड में जाता हूँ, वर्ल्ड चैट में, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखो रोहित वगैरह वगैरह, ये बहुत सारे नाम यहाँ पर आ रहे हैं। तो अगर इनको देखो तो यहाँ पर आप देखो कितने stylish stylish name यहाँ पर लोग डाल के रखते हैं, अपना खुद का जो नाम है कितना स्टाइलिश बना रखे हैं। आप देखोगे जैसे कि यहाँ पर देखो ये रोहित है, ये एक्स किलर है, पता नहीं कितने सारे नाम है, ये जो कितने सारे stylish stylish नाम है, जो कि देखो ये गबरू है ना, ये जो नाम है ईसू, ये अलग और स्टाइलिश और फैंसी नाम होने के कारण इनकी आईडी प्रो जैसी लगती है। तो आप भी ऐसी ही अपनी BGMI आईडी को बना सकते हैं। अब ये ऐसे नाम कैसे लिखे जाते हैं तो चलिए ये भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आपको क्लिक करना है यहाँ पर अपने नाम पे, लेकिन अब यहाँ पर आपको नाम stylish name कहाँ पर मिलेगा, आपका खुद का stylish name बनाना होगा पहले, लेकिन वो बनेगा कहाँ से। सबसे पहले यहाँ पर बैक जाते हैं और यहाँ पर जाते हैं क्रोम में। क्रोम को मैंने ओपन कर लिया। इसके बाद में आप देखोगे कि क्रोम में यहाँ पर तीन, यहाँ पर आप गूगल सर्च है, गूगल में आपको सर्च करना है। मैं पहले इनकॉग्निटो नाइट टैब खोल लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखो मैं गूगल, अब जो आप डायरेक्ट सर्च कर लेना गूगल पे, गूगल पे आपको सर्च करना है BGMI stylish name और टेक्निकल परिवार। ये जैसे कि जैसे मैंने डाला BGMI stylish name technical Pariwar, ये जरूर आप ये सर्च कर लो, या फिर ये जो दूसरा है BGMI सॉरी टेक्निकल Pariwar BGMI stylish name Hindi, इन दोनों में से कोई भी एक क्लिक कर देना, दोनों में अलग अलग रिजल्ट आएगा, वो आप पर डिपेंड है। अब जैसे कि यहाँ पर देखो BGMI में स्टाइलिश नाम कैसे लिखे, stylish name generate और लिस्ट, तो इस पे आप क्लिक कर लो, या फिर नीचे देखो इस पे क्लिक कर सकते हो। ये स्पेशली गर्ल्स के लिए भी इसमें नाम दिए गए हैं, लेकिन अब यहाँ पर क्लिक करते हो सपोज करो, तो इसके बाद में ये एक पेज खुलेगा। अब यहाँ पर देखो अपना नाम कैसे बनाना है ये जरूर देखें। अब देखो यहाँ पर अगर अपना नाम बनाना चाहते हो, थोड़ा सा नीचे आओगे तो सबसे पहले यहाँ पर बहुत सारे फॉर्मेट भी हैं, जैसे कि ये कुछ फॉर्मेट है। अभी इनको डायरेक्ट भी यूज कर सकते हो, या फिर अपना नाम डाल डाल के इनको, जैसे यहाँ पर है इसमें यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम डालो, यहाँ पर लास्ट नेम, या फिर अपना नाम डालकर इस तरीके से आप कर सकते हो, इनको यूज कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो बहुत सारे सिंबल हैं जो BGMI में आप अपने नाम के बीच में कहीं पर भी लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो ए से लेकर बी तक stylish fancy वर्ड है, इनको उठा उठा कर भी अपना नाम बना सकते हैं। और ये जो नीचे वाले हैं ये भी एक स्टाइलिश नाम है, ये आपको नॉर्मल लग रहे होंगे लेकिन नॉर्मल नहीं है। और यहाँ पर आप देखोगे ये भी जो स्टाइलिश नाम है, इनको भी आप इनमें से कोई भी, जैसे आपका नाम जैसे मान लो और टी से शुरू होता है तो टी उठा लो, फिर आगे मान लो एक्स चाहिए तो एक्स उठा लो, वाई चाहिए तो वाई कॉपी करके उठा लो। इस तरीके से आप यहाँ पर अपना नाम बना सकते हैं। अगर आपको मान लो इनमें से ये सिंबल यूज नहीं करना है, ये सिंबल भी यूज कर सकते हो। लेकिन मान लो मैं बैक जाता हूँ एक बार, और यहाँ पर देखो ये hundred plus PUBG stylish name, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे बहुत सारे style stylish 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 format मिल जाएंगे, जिसमें मुझे कुछ भी नहीं करना, सिर्फ मेरा नाम ही पेस्ट करना है और अपना नाम बना लेना है। जैसे कि यहाँ पुण्य आत्मा, ये पुण्य आत्मा है तो इस पुण्य आत्मा को मैं कॉपी कर लेता हूँ <laughs> या फिर आप कोई और दूसरा फॉर्मेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे फॉर्मेट हैं यहाँ पे, अलग-अलग फॉर्मेट है। आप जैसे मोटा ल, लट लट है ये, ठीक है। आप जैस जो भी आप कॉपी करना चाहते हो वो नाम कॉपी करके डायरेक्ट यूज कर सकते हो, उसमें मतलब आगे पीछे अपना नाम लगा सकते हो। और फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर BGMI में जाना है। मैं BGMI में आ चुका हूँ। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो नाम है इसमें देखो आपका एडिट बटन है, सॉरी, नाम के आगे कोई भी एडिट बटन नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको चाहिएगा एक रीनेम कार्ड। रीनेम कार्ड कैसे मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको रीनेम कार्ड कैसे लेना है ये भी चलिए जान लेते हैं। अगर आपको रीनेम कार्ड लेना है तो सबसे पहले आपको होम पेज पर आना है। अब यहाँ पर होम पेज पर आने के बाद में आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे ये आरपी का बटन होगा, इसके बाद में ये बटन होगा, इसके बाद में ये जो बटन है इस पे क्लिक करना है। यहाँ पर पेन की नोक को देखना, यहाँ पर क्लिक करना है। तो चलो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। ये है, यहाँ पर सब, सब कुछ खरीद सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें खरीद सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे रिडीम करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, रिडीम कर सकते हैं यहाँ पर। इसी के लिए यहाँ पर अगर मैं नीचे जाता हूँ, sorry login, what the fuck, what's going on, ये क्या हुआ भाई, वेट सॉरी, अचानक लॉग आउट कैसे हो गया यार, मेरे को कुछ समझ में नहीं आया। मुझे लगा यार आईडी बैन हो गई, क्या हो गया। अच्छा तो गाइज यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक करना, यहाँ पर टीचर ये है ना ट्रेजर, यहाँ पर ट्रेजर पर आप क्लिक करोगे तो उसके बाद में यहाँ पर आप देखोगे बहुत सारे यहाँ पर वॉइस पैक वगैरह भी हैं। यहाँ पर जैसे यहाँ पर आप देखोगे ये जो है रीनेम कार्ड आईडी लिखी हुई है जिसपे ये रीनेम कार्ड है, इस पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा ऐसा आइकन दिखेगा। ऐसा आइकन वाले पर जिसके लिए आपको 180 यूसी देने होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 180 यूसी का ये रीनेम कार्ड होगा। आपके अकाउंट में 180 यूसी है तो क्लिक करो और जो 180 यूसी देकर आप इसे परचेज कर लो। तो इसके बाद में आप इसको जैसे जो रीनेम कार्ड अगर आप परचेज कर लेते हो, इसके बाद में आप यहाँ पर इन्वेंट्री में जाइए। इन्वेंट्री में इन्वेंट्री में जाने के बाद में यहाँ पर आपको इस बॉक्स पर आना है। यहाँ पर पेन देख के इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना है और ये वो जो आपका रीनेम कार्ड है वो यहाँ पर दिख जाएगा कहीं ना कहीं। उस पर क्लिक करके जैसे यहाँ पे क्लिक किया और उसके बाद में यूज कर, यूज पे क्लिक कर देना, सीधा फिर आपको नाम डालने का ऑप्शन मिल जाएगा और जो आपने नाम बनाया है वो पेस्ट कर देना। अगर पेस्ट हो रहा है तो बिल्कुल वो नाम लग जाएगा, अगर पेस्ट नहीं हो रहा है तो दूसरा नाम बनाना और फिर वो लगा लेना। तो इस तरीके से आप अपना नाम बदल सकते हैं सिर्फ एक सौ सी you see में। होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा और आप भी एक stylish name बना सकते हैं। तो thank you so much, bye.